नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ट्रेन का जेनरल टिकट यानि अन्रिजर्ब ट्रेन टिकट कैसे बुक कर सकते हैं जिसे आम भासा में दोस्तों हम चालू टिकट भी कहते हैं अब आप घर बैठे अपने मुवाइल टिकट बुक कर सकते हैं अब आपको रेलवे स्टेशन में लंबी लंबी लाइन लगने की कोई जरुद नहीं है इस वीडियो में आपको complete जानकारी दोंगा जिससे आप अपने मुवाइल टिकट यानि चालू टिकट आसानी से बुक कर सकते हैं बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अन तक देखना होगा अगर वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर दिजिए तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना अपना मुवाईल का प्ले स्टोर ओपेंड कर लेंगे ओपेंड करने बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना यह रेलवे का ओफिस्यल अपना है इस अपना लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएके डारेक्ट वहाँ से भी क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं वाइल यूजिंग दे एप में क्लिक करेंगे, वाइल यूजिंग दे एप में क्लिक करने बाद आपके सामने railway का यानि UTS का application आपके सामने इस तरह इंटरफेस देखनी पर लेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना, अपना train ticket को book करने के लिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको एक account create करना होगा, यानि आप एक बार account create करने बाद आपका भी भी user ID और password से आसानी से ticket को book कर सकते हैं, यानि जिसको बोलते हैं हम लोग general ticket को आसानी से book कर सकते हैं, अपना ID बनाने के लिए आपको यहाँ पर देखने मिलेगा login बस क्या करने, तो यहाँ पर आपको नीचे देखने मिलेगा register बस क्या करेंगे, आपको इस register क्लिक करने बाद आपके सामने एक form खुल के आएगा, इस form को आपको सही सही fill up करना होगा तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना अपना mobile number आपको fill up करना आपका जो भी mobile number होगा यहाँ पे अपना mobile number fill up करेंगे दैन उसके बात यहाँ पे आपको देखनी मिलेगा enter your name यानि आपका जो भी name होगा यहाँ पे क्या करेंगे अपना name को fill up करेंगे then उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा password इस box में क्या करेंगे आपको एक password को create करना है password create करने बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा confirm password यानि आपने जो भी उपर password fill up कियें उसी password को आपको नीचे में सही सही fill up करना है यहाँ पर अपना password fill up करने बाद उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे देखने मिलेगा select gender इस पर click करके अपना gender choose करेंगे अगर आप mail है तो mail पर click करना अगर आप female है तो female पर click करेंगे यहाँ पे click करने बाद उसके बाद नीचे देखने मुलेगा enter of date of birth यानि क्या करेंगे यहाँ पे आपको अपना date of birth को fill up करना है तो चलिए यहाँ पे मैं अपना details को सही सही fill up कर लेता हूँ यहाँ पे अपना सारा details को सही सही fill up करने के बाद उसके बाद यहां पे आपको नीचे देखनी हुए एक box I accept the UTS बस क्या करेंगे? Simply आपको इस box पर tick कर देना, इस box में check mark करने के बाद उसके बाद नीचे आपको नीचे आपको इस register पर click करेंगे, जैसे register पर click करेंगे click करने बाद यहां पे आप जो भी number दिये होंगे उस number पर एक OTP को send किया आता है तो यहां पे आपको क्या करना, आपको कुछ second wait करेंगे आपको देख सकते हैं मैं आपको OTP आ चुका है बस क्या करेंगे? उस OTP को आपको यहां पे fill up करना, enter OTP, उस OTP को आपको इस दिगर fill up करना है, तो चलिए यहां पे मैं अपना OTP को fill up कर लेता हूँ यहां पे अपना OTP को सही सही fill up करने के बाद उसके बाद यहां पे आपको नीचे देखनी मिलेगा submit OTP, बस क्या करेंगे? simply आपको submit OTP पे click करेंगे, जैसे click करेंगे click करने बाद इस तरह से हाँ पे देखनी मिलेगा registered successfully, यानि आपका हाँ पे registered successfully हो चुका, उसके बाद क्या करना आपको एक message भी आ जाएगा, जो कि आप UTS में successfully आपका registered कर दिया जाएगा उसके बाद क्या करने यहां पे OK पे click करेंगे जैसे आप यहां पे OK में click करेंगे, OK में click करने बाद आपके सामने इसका interface इस तरह से देखनी मिलेगा तो guys यहां पे क्या करेंगे, simply आपको login कर लेना है login करने के लिए यहां पे क्या करना, अपना mobile number डालना है जो भी आप यहां पे UTS में अपना account बनाए होंगे यहां पे देख देखते हैं loading ले रहा है, loading लेने बाद आपके सामने इसका interface इस तरह से देखनी मिलेगा तो guys यहां पे अपना general ticket यानि चालू ticket को book करने के लिए simply आपको क्या करना, यहां पे आपको normal ticket देखनी मिलेगा एक तो देखने हैं लोगा next book travel paperless और यहांपे आप को by अउट नहीं करना अपना टिचापका आउट करना आपको मोगाल में सेव रखना हैं मुगाल में offerings रहें आपका क्या है कि अगर आप यहांपर इसको चूज दो? आपको लिए जो 지방चन में होता है आपको यहाँ से अपना टिकट को और फैसे प्रश्ट भलॉप्सन यहां होता है क्या है के लगबग पांच किलो मिटर के अंदर अठीकट को भूग कर सकते हैं तो आप इहां पर क्या करेंगे सिंप्ली आपको क्या करना बुक ट्रेवल पर लेश पर किलिक करने के बाद उसके बाद गाइस क्या करना आप को नीचे देखने मिलेगा depart from going station यानि आप कहां से कहां तक जाना चाहते हैं तो simply आपको देखने मिलेगा station name इस पर क्लिक करेंगे शija जाना यानि आप कहां से होगो यान दिखेने मेजा यहां पर आट लूच ऊपर टीक्ट को लिए कितना टीकट यानी 48 आजनाスト केक्ट माब कर सकते हैं अवे इफ़ाइ Chase करेंगे क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे यहां पर देखे सकते हैं पर रिटरन का भी टिकत आप बुक कर सकते हैं अगर आप एक सिंगल यानि सिंगल टिकत बुक करना चाहते हैं जाने का सिंगल टिकत बुक करना चाहते हैं तो यहां पर यहां पर कुछ नहीं करना है पर वो चें simply इसको आप मैं छोड़ देता हूं छोड़ने बाद गाई से यहां पर क्या करेंगे आपको नीचे देखनी मिलेगा payment type यानि आप चो payment करेंगे किस टाइप से payment करना चाहते हैं आपको नीचे देखनी मिलेगा यहां पर टोटल किराया आपके टिकट का हैं पर 10 रुपीज देखनी मिलेगा उसके बाद इस टिकट को बुक करने लिए क्या करना आपको नीचे देखनी मिलेगा बुक टिकट बस क्या करना आपको सिंपली बुक टिकट पर किलिक करने बाद इस तरह से लोडिंग लेगा लोडिंग देने बाद यहां पर देखेंगे इस तरह से लोडिंग लेगा उसके बाद आपके सामने एक नया पेज आपन करने का पेज यानि आप पैमेंट जो करेंगे किस माध्यम से पैमेंट करना चाहते हैं अगर आप अगर आपना A.T.M कार्ट के फूर एकłem PayPal से आपना उसके अपको यहां पर यहां पर नीचे देखने के पूर आप Mac payment बस क्या करेंगे simply आपना इस Mac payment पे क्लिक करेंगे Mac payment पे क्लिक करने बद इस तरह से loading लेगा loading लेने बद आपके सामने इसका interface इस तरह से देखने मिलेगा अगर आप यहाँ पे अपना अपना amount पे करके दिखाऊंगो यानि आपना amount नहीं प्याकर करने पर नहींचे देखने मिलेगा प्रोसीड पर करेंगे बाद यहां पर आपका ओटीप आएगा उस नंबर पर ओटीप को यहाँ पर करेंगे देसे आप अपड़ क्या करना आपको वेरिफाय में क्लिक करेंगे वेरिफाय में क्लिक करने बाद यहां पे एक फिर से दोबार नीचे में क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे यहां पर नीचे में क्लिक करेंगे यहां पर नीचे देशन में लगा राइट का उप्सन बस क्या करेंगे क्लिक करने बाद यहां पर देखेंगे प्रोसेसिंग ले रहा यहां पर कुछ सेगन वेट करना यहां पर रिफ्रेंस वगरा कुछ नहीं करेंगे यहां देखेंगे सब्सक्राइब करेंगे यहां पर अपने पास रखना यानि इसका स्क्रीन सौट वगरा आप नहीं ले सकते हैं क्योंकि अगर आप स्क्रीन सौट ले लेंगे तो इसको क्या करेंगे आप यहां पर अपने दोस्त्त को सेर कर देंगे क्या होगा कि वह भी इस टिकर यानि या उपना टिकर सकते हैं लगेवोग हो चुका अपने कलिकट करेंगे उपके क्लिक करेंगे वोगेश्यक करेंगें Noria करेंगे wurde आपका जो ticket होगा यह आपका अप्लिकेशन नहीं यूटियस अप्लिकेशन रेल्वे कर जो आपका सेब हो के रहता है यहां पर देखेंगे जो आपके सामने इस तरह से मेरा टिकेट बूक हो चुका है आपको इस तरह से दिखने मिल जागा है यह आपके देख सकते हैं इस स्क्रीन सोड लेंगे अपने फ्रेंड को भी सेड कर सकते हैं वो भी आपका इस ट्रेवलिंग कर सकता है तो दौस्तों इस तरह से बढ़िए असानी से आपना जैनल टीकट